Hi friends, this is Anjum from Habitat. आप में से बहुत से लोग मुझे जानते होंगे जो Habitat पे जुड़े होंगे और रोज़ न्यूज़ एनालिसिस की मेरे साथ डिस्कशन में पार्टिसिपेट करते होंगे। डेली शाम को साढ़े छः बजे सिक्स थर्टी हम daily current affairs news analysis पे डिस्कशन करते हैं। जो जो एग्जामिनेशन के हिसाब से इंपॉर्टेंट होता है उस न्यूज़ को वहाँ पर एनालाइज करते हैं और देखते हैं क्या कुछ उसमें से निकल सकता है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो उसी को ध्यान में रखते हुए, जैसा आप लोग चाहते हैं और चाहते बहुत से लोगों ने मुझसे कहा भी कि एक लाइक माइंडेड लोगों का ग्रुप बनना चाहिए, क्लब बनना चाहिए, जहाँ पर हम लोग स्प्रिंट लगा सकें, रिवीजन कर सकें। तो Sprint Club की शुरुआत Habitat पे होने जा रही है। क्या-क्या होगा इस ग्रुप में ये मैं आपको अभी बताने वाला हूँ। देखिए, आप जानते हैं Habitat एक इंटरेक्शन प्लेटफॉर्म है जहाँ पर को लर्निंग होती है, को क्रिएशन ऑफ कंटेंट होता है। आप में से सब लोग आते हैं और अपने अपने सोर्सेज से कंटेंट को वहाँ पर शेयर करते हैं और बताते हैं कि ये इंपॉर्टेंट है, इस पर हमको डिस्कशन करना है। तो एक को लर्निंग होती है। वहाँ के जो मेंटोर्स होते हैं वो केवल आपको चैनलाइज करते हैं, आपको गाइड करते हैं कि आपको एग्जाम के हिसाब से किस तरह से इस न्यूज़ को या फिर इस टॉपिक को देखना है, और फिर आप अपने कन्फ्यूजन्स जो हैं वहाँ पर रखते हैं और आप पीयर ग्रुप के साथ उसको डिस्कस करते हैं और मेंटर्स भी उसमें पार्टिसिपेट करते हैं, आपके कन्फ्यूजन्स दूर करते हैं और आप उस क्वेश्चन को ईजिली सॉल्व कर पाते हैं। तो उसी को ध्यान में रखते हुए हम लोगों ने ये एक बनाया है। क्या होगा इसमें देखिए, उससे पहले ये जानिए कि एक्टिव कोलैबोरेशन जो होता है स्टडीज़ में ना, वो इफ़ेक्टिव होता है, ये आप अब तक जान गए होंगे। बनिस्बत आप आइसोलेट होकर पढ़ें, उसमें बहुत से दिमाग में, जहन में क्वेश्चंस रह जाते हैं जो या तो आपने क्लासरूम डिस्कशन अगर आप करें तो पॉसिबल है क्लासेस में जाते हों, लेकिन बहुत से वर्किंग एस्पिरेंट्स हैं जो क्लास में नहीं जा पाते हैं अपने टाइम की वजह से, उनको बहुत समस्या होती है कि वो अपने क्वेश्चंस कहाँ पर किससे पूछें, या तो वीकेंड क्लासेस वो ज्वाइन करें। और बहुत से ऐसे होते हैं जो नहीं करना चाहते हैं, खुद पढ़ाई करना चाहते हैं या ऐसा ग्रुप ढूंढते हैं जहाँ पर उनका कन्फ्यूजन दूर हो सके। तो एक कोई यूनिवर्सल स्ट्रैटेजी नहीं है जो सबके लिए काम कर सके, है ना। सबकी स्ट्रैटेजी अलग-अलग होती है। जो मेरे लिए हो सकती है वो आपके लिए नहीं हो सकती, जो आपके लिए हो सकती है वो मेरे लिए नहीं हो सकती है। सबका काम करने का तरीका भी अलग होता है, पढ़ने का भी। और जिस हिसाब से करंट अफेयर्स इस समय prelims में पूछा जा रहा है वो अब तक आप जान गए होंगे। कोई सिंगल सोर्स से आप पढ़ाई करके उसको क्लियर कर सकें ये थोड़ा सा मुश्किल है, क्योंकि यूपीएससी कहाँ से किस हिसाब से पूछ रहा है। थीम्स मैच कर सकते हैं, ये ज़रूर है। किसी कोचिंग में अगर आपने एडमिशन लिया है, थीम्स मैच कर जाएंगे। अगर मैं बोल रहा हूँ पंचायती राज, तो पंचायती राज का थीम मैच कर सकता है, लेकिन क्वेश्चन क्या आएगा, आपने करंट में उसको किस हिसाब से कवर किया है, ये डिपेंड करता है। तो अगर कोई कह रहा है आपसे कि हमारे यहाँ से इतने क्वेश्चंस आए हैं, तो यानी वो थीम उसके यहाँ से मैच किया, क्योंकि उसने थीम पढ़ा है। और ये सब जानते हैं कि थीम्स मैच करी जाते हैं। ये आप भी गेस कर सकते हैं कि भाई सी ए ए है, ये एक थीम है, है ना, ये टॉपिक है, इस पर टॉपिक पर से क्वेश्चन आ सकता है। तो एनालाइज करना बहुत ज़रूरी है। तो अभी स्प्रिंट आप जानते हैं क्या होता है। स्प्रिंट होता है, आपने जब एथलीट्स को देखा होगा, है ना, शुरुआत में वो अपनी एवरेज स्पीड से भागते हैं। मैं लंबी रेस की बात कर रहा हूँ, जो किलोमीटर्स मैराथन जो होते हैं, लेकिन वो अंतिम का जो एक मोमेंट होता है ना, जहाँ पर आपको लाइन दिख रही होती है और उस लाइन से पहले आप अपना सब कुछ दांव पे लगा के एकदम बहुत तेज़ से दौड़ते हैं, वही एक होता है आपका विनिंग मोमेंट, जहाँ पर आप औरों से आगे निकल सकते हैं। जो पीछे छूट चुका है वो छूट चुका है, आप भी एक समय में पीछे थे लेकिन अपनी एवरेज स्पीड से आप पढ़ रहे थे, लेकिन अब ये लास्ट के जो चार महीने हैं, अगर आपने इसमें स्प्रिंट लगा दी then game will be yours. तो एक क्लब हम लोग बनाएंगे। क्लब इसको नाम इसलिए दिया गया है, थर्टी मेंबर्स का लाइक माइंडेड मेंबर्स का एक ग्रुप बनेगा जिसमें तीस ही लोग रहेंगे। वो आके डिस्कस करेंगे अपनी अपनी चीज़ों को और हमसे पूछेंगे और वहाँ पर डिस्कशन में चीज़ों को हम सॉल्व करेंगे। देखिए क्या होगा, फरवरी से मिड मार्च तक हम क्या करेंगे, स्टैटिक पार्ट डिस्कस करेंगे पॉलिटी इकोनॉमिक्स का, union budget, economic survey, India year book, ये सब उसमें रहेगा और बाकी रिपोर्ट्स भी रहेंगी। मिड मार्च से अप्रैल तक environment, ecology, geography, mapping, international relation और प्लेसेस इन न्यूज़, इस पर हम लोग बात करेंगे। मई में history, art and culture, issues for prelims, science and technology का ईयर कंपाइलेशन और टेस्ट सीरीज डिस्कशन उसमें होगा। First to eighteenth June most probable three hundred topics की हम लोग बात करेंगे, जो अब तक पढ़ा है उसको केवल रिवाइज करेंगे। सबसे अच्छी इसमें चीज़ क्या है ये, ये जानिए। मैं आपको सोर्स नहीं बताऊंगा, वो आप में से बहुत से लोगों ने बहुत सी चीज़ें ऑलरेडी ज्वाइन कर रखी होंगी। हो सकता है आपने सिविल से लिया कुछ कोर्स ज्वाइन किया हो, हो सकता है आपने किसी ए बी सी डी किसी कोचिंग में आपने एडमिशन ले रखा हो, लेकिन अब आपने टेस्ट सीरीज़ आप अपने सोर्सेज से पढ़िए, आप करंट अफेयर्स अपने सोर्सेज से पढ़िए। We will provide you a platform जहाँ पर थर्टी थर्टी फाइव एस्पिरेंट्स होंगे, वो आकर डेली उस चीज़ को रिवाइज करेंगे। करंट अफेयर्स का सोर्स मैं आपको बता दूंगा, आपको पहले से वो कंपाइलेशन दे भी दिया जाएगा और आप उससे पढ़ के आ सकते हैं। मैं खाली उसको उठाऊंगा उस इशू को वहाँ पर, और आप जितने भी आपकी क्वेरीज होंगी आप उससे रिलेटेड पूछ सकते हैं और उसको डिस्कस कर सकते हैं। उसमें से क्या-क्या क्वेश्चंस बन सकता है इस पर हम लोग डिस्कस कर सकते हैं। होगा कैसे, मंडे ट्यूसडे स्टैटिक पोर्शन पे हम लोग बात करेंगे। जो स्टैटिक पोर्शन वही जो मैंने आपको भी दिखाया, देखिए इंपॉर्टेंट इश्यूज, जैसे फरवरी से मिड मार्च हम पॉलिटी और इकोनॉमिक्स के जो इंपॉर्टेंट इश्यूज करंट में चल रहे होंगे हम उसको पिक करेंगे, उस पर डिटेल में बातचीत करेंगे। सेम विद इकोनॉमिक्स, बेसिक से लेकर क्या-क्या पूछा जा सकता है उस पर हम लोग बात कर लेंगे। यूनियन बजट इकोनॉमिक सर्वे आप जानते हैं आने ही वाला है। मिड मार्च से अप्रैल में हम इसी तरीके से एनवायरनमेंट इकोलॉजी मैंने आपको बता दिया, फिर से इस पर अब बात करने का कोई लाभ है नहीं। वेडनेसडे को और सैटरडे को करंट अफेयर्स की डिस्कशन होगी, ठीक है। मंडे ट्यूसडे का जो करंट होगा वो वेडनेसडे को हम लोग करेंगे, थर्सडे फ्राइडे का जो होगा सैटरडे को करेंगे, यानी मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे, वेडनेसडे की शाम को, थर्सडे फ्राइडे सैटरडे, सैटरडे की शाम को। इस तरीके से हमारा ये पूरा डिस्कशन चलेगा। आप में से बहुत से लोग डिस्कस डिस्कशन में पार्टिसिपेट करते भी हैं, उनको पता होगा कि हम लोग दो घंटे में कितना जल्दी और अलग अलग एस्पेक्ट से उस टॉपिक को कवरेज बहुत हमारी डिटेल में हो जाती है। हम लोग एक शायद फर्स्ट दिसंबर से इस काम को करते आ रहे हैं, लेकिन अब ज़रूरत है कि हम prelims 2021 पर फोकस करें और स्टैटिक और करंट अफेयर्स को रिवाइज कर लें जितना जल्दी हो सके। सोर्सेज आपके रहेंगे, प्लेटफॉर्म हमारा रहेगा, मेंटरशिप हमारी रहेगी, कोई कन्फ्यूजन होगा हम लोग आपको बताएंगे इसको ऐसे करें। और जो आपके थर्टी थर्टी फाइव स्टूडेंट्स होंगे उनको बार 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 एक चीज़ रिवाइज़ करवाई जाएगी। तो ये रिवीजन का प्लेटफॉर्म है, जिसने अब तक बेसिक नहीं पढ़ा है उसके लिए ये प्लेटफॉर्म नहीं है, वो दूसरे कोर्सेज के लिए जा सकता है। फ़ीस क्या इसकी होगी? इसको मैं चाहता तो मैं फ्री रख सकता था, ठीक है, लेकिन फ्री की चीज़ में ना कभी कभी बहुत आ, क्या वर्ड का यूज़ करूँ, टेकन फॉर ग्रांटेड आप लोग ले लेते हैं। पार्क में जिम है, आपको पता है फ्री है, एक दिन जाएंगे, दो दिन जाएंगे, तीसरे दिन कहेंगे कि आज छोड़ देते हैं, कल छोड़ देते हैं, परसों चले जाएंगे। लेकिन जब वही आप मनी, पैसा दे के कहीं ज्वाइन करते हैं तो आप सोचते हैं उसमें आपका कुछ लगा है, आपकी इन्वेस्टमेंट हुई है, तो क्यों ना उसका फ़ायदा उठाया जाए। यही रीज़न है कि मिनिमम अमाउंट रखा गया है only five hundred rupees per month thirty students के लिए। पहले इसका हम चार्ज ज़्यादा रखने वाले थे, लेकिन ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज़ में एंटायर आपका कवरेज टिल एटीन्थ जून रहेगा। और आप देखिएगा जिस तरह से आपको अभी तक डिस्कशन में फ़ायदा होता आया है उसी तरीके से आपको इसमें भी होगा। लास्ट के एटीन डेज़ में हम आपको थ्री हंड्रेड इंपॉर्टेंट टॉपिक्स भी इसमें बताने वाले हैं और आपका पूरा एंटायर कवरेज इस इस महीने में, इतने दिन में हो जाएगा। क्लासेस शाम को सिक्स थर्टी टू एट थर्टी हुआ करेंगी। क्लासेस नहीं, उसको डिस्कशन कहें। ज़रूरत पड़ेगी तो वन ऑन वन मेंटरशिप भी हो सकती है, आप मुझसे बात भी कर सकते हैं। Six days a week session तो होगा ही होगा। क्रिस्प समरी पॉडकास्ट मैं आपको हर सेशन के बाद में दूंगा ताकि वो रिटेन हो सके, आप उसको लंबे समय तक याद रख सकें। रेफरिंग मटेरियल जो है अवेलेबल ओपन रहेगा, आप कहीं का भी कोई मटेरियल लाकर अपने पीयर ग्रुप में शेयर कर सकते हैं, बता सकते हैं कि ये इंपॉर्टेंट है, ये हमने पढ़ा था, आप भी इसको देख लीजिए। टेस्ट सीरीज़ पर ख़ास फोकस रखेंगे। लास्ट के मई और जून के महीने में आप अपनी अपनी टेस्ट सीरीज़ लेकर आएंगे, आपने जो लगाई हैं अब तक, मैं उनमें से हंड्रेड क्वेश्चंस पिक करूंगा बेहतर जो भी होंगे किसी विषय पर, और वो हम लोग डिस्कस करेंगे। तो इससे हुआ क्या, आपने अलग अलग सोर्सेज के मटेरियल को एक जगह पढ़ लेंगे और मैं उसको आपको रिवाइज़ करवा दूंगा। तो सोर्सेज एक आपके रहेंगे, हम लोग आपको कराएंगे प्लेटफॉर्म प्रोवाइड और डिस्कस करेंगे मल्टीपल टाइम्स चीज़ों को। तो ये है पूरा Habitat का एक Sprint Club का फ़ायदा। Thirty thirty five members in a group, mentorship पूरी तरीके से और prelims पर फोकस।
थर्टीएथ जनवरी तक आप जुड़ सकते हैं। फर्स्ट थर्टी स्टूडेंट्स के लिए ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज़ फीस है, टोकन अमाउंट है केवल। तो आइए फर्स्ट फरवरी से और जल्दी से इसमें एडमिशन ले लीजिए और रजिस्टर खुद को कर लीजिए। एडमिशन लेना is not right right, register खुद को कर लीजिए। आपको सारी चीज़ें लिंक में मिल जाएंगी, आप लिंक पर क्लिक करके इस पर रजिस्टर कर सकते हैं खुद को। बहुत शुक्रिया, thank you.
Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon on the YouTube app and never miss another update from Civilsdaily.